Peanut masala बनाकर बस ये प्लेट में गार्निश ही कर रही थी कि फटाफट ये सलाद कैसे खत्म हो गया पता ही नहीं चला और बैक टू बैक ही मुझे चना सलाद बनाना पड़ा। वो भी इतना स्वादिष्ट बना था कि मैं क्या कहूँ आपसे। रेसिपी तो शेयर करनी है, बट आपको डिसाइड करना है कि प्रोटीन से भरपूर ये सलाद जो कि स्वादिष्ट होने के साथ साथ हेल्दी भी है, आप कब बना रहे हैं। फाइव स्टार ग्रेड का ये Peanut Masala बनाने के लिए एक स्पेशल मसाले की ज़रूरत पड़ती है। हम सबसे पहले वही बनाएंगे। मैंने एक फ्राई पैन पे धीमी आंच पे यहाँ पर एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन और एक चम्मच साबुत काली मिर्च डाली है। धीमी आंच पे ही हम उसको हल्के से सेक लेंगे। बस हल्की सी जीरे और अजवाइन सौंफ की खुशबू निकलनी चाहिए। अब देखिए ये सिक गया है, बिल्कुल सिर्फ दो मिनट मैंने इसको सेका है धीमी आंच पर। और अब हमने गैस बंद कर दिया है और गैस बंद करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी और आधा चम्मच हम डालेंगे पुदीने का पाउडर। पुदीने का पाउडर अगर आपके पास नहीं हो तो ताज़े पुदीने को थोड़ी देर धीमी आंच पे आप सेक सकते हैं या फिर इसे स्किप कर दीजिए, लेकिन पुदीने से खुशबू बहुत अच्छी आती है सलाद में। अब हम इसे गैस बंद में ही हल्का सा गर्म फ्राई पैन के अंदर चला देंगे ताकि ये पत्तियां भी अच्छे से सिक जाएं। अब इन सब मसालों को हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। हाथ से छू पाए हम इतना ठंडा हो जाए जब, तब हम डालेंगे इसको मिक्सर जार में। और अब हम यहाँ पर डालेंगे कुछ मसाले। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ सेंधा नमक और आधे चम्मच से थोड़ा कम डाल रही हूँ काला नमक। बढ़िया सा कलर लाने के लिए हम डाल रहे हैं वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर और आधे चम्मच से भी कम हम यहाँ पर डालेंगे घर का पीसा हुआ गरम मसाला। दो चम्मच भर के हम डाल रहे हैं यहाँ पे अमचूर पाउडर और एक चौथाई चम्मच से भी थोड़ा कम डाल रहे हैं हींग पाउडर और एक चम्मच हम यहाँ पर डाल रहे हैं शक्कर का बूरा। शक्कर का बूरा कभी भी पानी नहीं छोड़ता है, या फिर आप मिश्री भी डाल सकते हैं। सलाद में डालने का ये मसाला हमारा बिल्कुल तैयार है। इवन आप इसको चाट में या फिर रायते में भी डाल सकते हैं। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अगर आप न्यू हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल बटन जरूर एक्टिवेट कर लीजिए, क्योंकि उसी से हमारे न्यू न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिलेंगे। Thank you. अब हम एक फ्राई पैन में डालेंगे एक चम्मच देसी घी। आज हम मूंगफलियों को शैलो फ्राई कर रहे हैं देसी घी में। देखिए हमने बॉइल्ड मूंगफली का सलाद तो कई बार खाया होगा, लेकिन आप एक बार इस तरह से सलाद बना के देखिए। हम मूंगफली के दाने डीप फ्राई बिल्कुल नहीं करेंगे, लेकिन टेस्ट बिल्कुल ऐसा ही आएगा जैसे कि हमने इसको डीप फ्राई किया हुआ है। हम एक चम्मच देसी घी के अंदर धीमी आंच पर इन मूंगफलियों को लगातार चलाते हुए भूनेंगे। पीनट्स को सेहत के लिए न्यूट्रिशंस का पावर हाउस माना जाता है, जो कि हमारी ओवरऑल हेल्थ को प्रमोट करते हैं।
जिम जाने वाले बच्चों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है क्योंकि ये प्रोटीन रिच होते हैं मूंगफली के दाने। हाँ, मूंगफली के दाने हाई कैलोरी होने के बाद भी ये हमारे वेट लॉस में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। इसीलिए मूंगफली के सलाद को हमें हमारे डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करना चाहिए। देखिए, मूंगफली के दाने सिक करके बिल्कुल तैयार हैं, हल्का सा इसका छिलका उतरने लगा है। बस अब हम इसको ज़्यादा नहीं सेकेंगे, एक प्लेट में ठंडा करने रख देंगे। लेकिन हमने इसे बटर पेपर के ऊपर रखा है ताकि जो एक्स्ट्रा इसका घी है वो हम बटर पेपर के द्वारा सोख लेंगे, ताकि ये डीप फ्राई जैसा टेस्ट भी आ गया और इसमें ऑयल भी नहीं रहेगा ज़्यादा। और बिल्कुल ठंडा होने पर हम इसे एक बॉल के अंदर डाल देंगे। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे हमारा वो मस्त सा Peanut Masala. दो चम्मच भर के हमें ये मसाला डालना है। इसमें हमने ज़्यादा मिर्ची भी नहीं डाली है, इसलिए बच्चे भी इसे बड़े शौक से खाएंगे। बाकी चीज़ें इसमें डालने से पहले हम इस मसाले को मूंगफलियों के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मूंगफलियों पे ये मसाला बहुत अच्छे से कोट हो जाए। और अब इसमें हम डालेंगे खूब सारी अच्छी अच्छी हेल्दी वेजेस जो कि मैंने पहले से ही कट करके रखी हैं। सब्जियां जो भी आप पसंद करते हो आप इसमें बारीक काट करके डालिए। मैंने आधा कप डाला है खीरा कटा हुआ जिसे छोटे टुकड़ों में काट दिया था। आधा कप ही मैंने पत्ता गोभी बारीक बारीक कटी हुई डाली है। आधा कप बारीक कटी हुई गाजर डाली है और वन फोर्थ कप में डाल रही हूँ बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। सब्जियां आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। और एक कप भर करके मैं डाल रही हूँ यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बिल्कुल थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ पुदीना। पुदीने से इस सलाद का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब मैं इसमें निचोड़ूंगी नींबू खटाई के लिए। हमने अमचूर भी डाला है मसाले में, तब भी इसमें हम एक नींबू जरूर निचोड़ेंगे रस के लिए ताकि खट्टा टेस्ट इस सलाद का बहुत ही अच्छा आता है। और विटामिन सी होता है नींबू के अंदर बहुत, इसे नींबू हमें हर सलाद में डालना चाहिए। अब इन सब्जियों को हम बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। हर मील के पहले आप कटोरी भर के इस तरह का सलाद खाइए, देखिए आपकी हेल्थ कितनी अच्छी रहती है। बचपन से ही बच्चों की डाइट में इस तरह का प्रोटीन रिच फूड जरूर शामिल कीजिए ताकि बचपन से उनकी नींव और जड़ें अच्छे से मजबूत हों और बड़े होके वो हर तरह की सफलता प्राप्त करें। और मेहमानों के आने पर इसे थोड़ा सा गार्निश करके परोसें। अब दूसरी तरह का सलाद बनाते हैं, इसका टेस्ट बिल्कुल ही डिफरेंट है, ये भी मिनटों में तैयार हो जाता है। एक कप लिए मैंने यहाँ पर उबले हुए चने, ये काबुली चने हैं जिसे कि हम सफेद चने भी कहते हैं। आप काले चने यानी कि देसी चने से भी ये सलाद बना सकते हैं। हमने थोड़ा सा पनीर लिया है बहुत छोटे टुकड़ों में करके, और हम एक खीरा लेंगे उसके भी छोटे टुकड़े कर लेंगे, एक गाजर ले रहे हैं उसके भी छोटे टुकड़े कर लेंगे, एक शिमला मिर्च लिया है छोटा हमने उसके भी छोटे टुकड़े कर लेंगे, एक टमाटर लिया है जिसका अंदर से गूदा हम निकाल के और बाकी छोटे टुकड़ों में कर देंगे। पत्ता गोभी को भी हमने छोटे छोटे पीसेस में किया है, एक प्याज डाला है छोटे टुकड़ों में करके। अब एक स्वादिष्ट सी ड्रेसिंग बनाएंगे सलाद के लिए। दो बड़े चम्मच मैंने डाला इसमें दही, थोड़ा सा हरा धनिया, बिल्कुल थोड़ा सा पुदीना, एक चम्मच हम डालेंगे यहाँ पर शहद और एक बड़ा चम्मच ही हम यहाँ पर डालेंगे एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास नहीं हो तो इसे स्किप कर दीजिए। और एक बार फिर हम यहाँ देंगे सलाद को एक खट्टा मीठा टेस्ट और आधे नींबू का रस मैं इसमें निचोड़ रही हूँ।
चने का यह सलाद हर तरह से बहुत फायदेमंद होता है। चने में फाइबर और प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में होता है, इसलिए इसे खाने के बाद हमें पेट भरा हुआ महसूस होता है। काफ़ी देर तक हमें भूख नहीं लगती है, इसलिए वजन घटाने में हमारे लिए बहुत सहायक होता है ये। अब इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच काला नमक और आधे चम्मच से थोड़ा कम सेंधा नमक। आधे चम्मच से थोड़ा कम हम इसमें डाल रहे हैं काली मिर्ची पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं पानी और इसको हम पीस के एक मिक्सचर बना लेंगे। हमें चनों को बॉईल बहुत अच्छे से करना है। इसे कम से कम पाँच से छह घंटे भिगो के रखना है चनों को, चाहे सफ़ेद चने का बनाएं या काले चने का। और फिर उसे बहुत अच्छे से हमें बॉईल करना है। कच्चे चने बिल्कुल नहीं डालने हैं, नहीं तो पेट में दर्द होने लगता है। अब तैयार सलाद पे हम डाल देंगे ये पीसा हुआ मिक्सचर और इसको बहुत अच्छे से हम दोनों हाथ से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना मस्त सलाद बन करके तैयार हुआ है। आप एक बार घर में बनाएंगे तो सब इसको बहुत शौक से खाएंगे और बार-बार इसको बनाने की आपसे फरमाइश करेंगे। हमने इसे और ज़्यादा प्रोटीन से भरपूर बनाने के लिए इसमें हमने पनीर के छोटे-छोटे क्यूब्स भी डाले हैं। मेरा पोता अभी दो साल का भी नहीं है, मैंने उसके लिए पहले बिना मिर्ची का सलाद निकाल लिया है। अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर आधा चम्मच लाल मिर्ची। आप लाल मिर्ची स्किप कर सकते हैं अगर नहीं खाना पसंद करें, क्योंकि इसमें मैंने काली मिर्ची पाउडर पहले डाला है। सब्जियां और मसाले वगैरह आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको हमारी दोनों सलाद की रेसिपीज कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपके कमेंट से ही हमें पता चलेगा कि हमारी रेसिपी में क्या कमी है और क्या खूबी है। चलिए फिर हम जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। थैंक यू, धन्यवाद।